Hello friends, welcome back. आज मैं आप सभी को ये स्वेटर डिज़ाइन बताने वाली हूँ जो कि बहुत ही खूबसूरत है और इसे एक कलर के ऊन में बनाया गया है और ये नाइन नाइन फंदों का गैप दे करके ये डिज़ाइन बना है। तो उम्मीद करेंगे आप सभी को ये डिज़ाइन और ये वीडियो पसंद आएंगे। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, मैं आपको स्टार्टिंग से आपको ये डिज़ाइन बना करके दिखाऊंगी, जिसके लिए मैंने सैंपल के लिए थोड़े से फंदे निकाल करके रखे हैं और एक लाइन यहाँ पे मैंने उल्टा बीन लिया है। अब देखिए हमें स्टार्टिंग से क्या करना है, पहले हमें फोर फंदे जो हैं सीधे बीन लेने हैं। देखिए पहले फंदे को स्किप करेंगे और ये देखिए one two and three, three फंदे हमें सिंपल ही बीन लेने हैं। उसके बाद फिर हमें फोर फंदे हो गए हैं। उस फाइव फंदे में हमें क्या करेंगे, इस वाले फंदे को इस तरीके से सीधा कर लेंगे पलट करके और फिर यहाँ पे दो फंदों को हम एक फंदा करेंगे। उससे पहले ये जो भी हम घटाएंगे उससे पहले हम यहाँ पे ज्ञान ओवर करेंगे। इस तरीके से देखिए सीधा बीनना है तो इस तरीके से करना है उनको ज्ञान ओवर, और ये सीधे फंदे और एक एक्स्ट्रा फंदे, यहाँ पे दो फंदों का हम एक फंदा बना लेंगे। फिर ये दोनों फंदों को इस तरीके से छोड़ देंगे। फिर यहाँ पे हमें नाइन फंदे लेने हैं। तो देखिए यहाँ पे वन फंदा हो गया है ज्ञान ओवर के बाद one two three four five six seven eight and nine. Nine फंदे सिंपल ही हमने यहाँ पे निकाल लिए हैं सीधा सीधा बीन करके। उसके बाद हमें वापस से पैटर्न को रिपीट करना है। आपको यहाँ से लेकर के यहाँ तक के पैटर्न को बार बार रिपीट करना है नाइन फंदों टेन फंदों का। देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, इस तरीके से एक ज्ञान ओवर करना है, ऊन को सिलाई में लपेट लेना है राइट वाले नीडल में। उसके बाद इस वाले फंदे को जो है सीधा करना है और फिर यहाँ पे दो फंदों का एक फंदा बनाना है। देखिए दो फंदों को एक साथ सिलाई में लेंगे और इस तरीके से एक फंदा बना लेंगे। तो जो हमने यहाँ पे घटाए हैं वो पहले ही हम यहाँ पे बढ़ा चुके हैं। उसके बाद फिर हमें यहाँ पे नाइन फंदे बीनना है simple. One two three four five six seven eight and nine. Nine फंदे हो गए। फिर से यहाँ पे देखिए फाइव फंदे एक्स्ट्रा हैं। तो इस तरीके से आपको कर, रिपीट करते जाना है। नाइन फंदों के बाद वहाँ यहाँ से आप फंदे को रिपीट कर लें। तो ये एक्स्ट्रा फंदे हैं, इसे भी हम यहाँ पे इसके साथ ही बीन लेंगे। तो फर्स्ट रो आपको इस तरीके से ही कंप्लीट करना है और रॉन्ग साइड से सेकंड रो जो है हमें सभी फंदों को उल्टा उल्टा बीन करके कंप्लीट करना है। जैसे कि देखिए यहाँ पे ये फोर फाइव फंदे एक्स्ट्रा थे, इसे भी हमें उल्टा बीनना है पूरी रो। उसके बाद फिर नाइन फंदे जो हमने सीधे बीने थे उसे भी हमें उल्टा बीन करके कंप्लीट करना है।
ये जो जाली वाला हिस्सा है जो हमने ज्ञान ओवर करके फंदे बढ़ाए हैं उसे भी हमें यहाँ पे उल्टा बीनना है। इस तरीके से पूरी फन जो रो है हमें उल्टा बीन के कंप्लीट करना है। अब हम आ जाएंगे थर्ड रो राइट साइड से। देखिए यहाँ पे फंदे हम घटा रहे हैं, ये यहाँ पे मालूम पड़ रहे हैं। तो देखिए वापस से हमें उसी प्रोसेस का इस्तेमाल करना है। और देखिए एक, दो, तीन और देखिए चार, पहले फोर फंदे हमने छोड़ा था तो ये जाली वाला हिस्सा है, ये फाइव फंदे को भी हम यहाँ पे बीनेंगे। यहाँ पे फाइव फंदे हो गए। वापस से हम यहाँ पे ज्ञान ओवर करेंगे और ये वाले सीधे वाले जो फंदे हमने यहाँ पे घटाने हैं उसको हम निकाल के और ये सीधी, ये चोटी जो है सीधी कर लेंगे और उसके बाद फिर ये दो फंदों का एक फंदा बीनेंगे। देखिए अब ये यहाँ पे ज्ञान ओवर हो गया, जो हमने यहाँ पे घटाए हैं वो हमने पहले से ही यहाँ पे बढ़ा के रखे हैं। अब इधर बढ़ेगा फंदा और इधर घटता चला जाएगा। तो अब यहाँ पे जो है एट फंदे हमें सीधे बीनने हैं। देखिए वन, यहाँ पे one two three four five six seven and यहाँ पे एट, एट फंदे हो गए। और ये ज्ञान ओवर वाले फंदे हैं तो यहाँ पे वापस से नाइन फंदे, फिर यहाँ पे ज्ञान ओवर करेंगे और इस वाले फंदे को हम ऐसे घटा करके ऐसे बना लेंगे। देखिए इस सो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए टू होल्स यहाँ पे ज्ञान ओवर करते हुए हमने बनाए हैं। इसी तरीके से हमें फाइव होल तक हमें बनाते जाना है। यहाँ पे जैसे काउंट हो जाए फाइव होल, उसके बाद फिर पैटर्न मैं आपको बताऊंगी कैसे बनाना है। तो ये देखिए इस तरीके से सिंपल हमें यहाँ पे बढ़ता चला जाएगा फंदा। इस तरीके से जो ज्ञान ओवर करेंगे वो फंदे यहाँ पे बढ़ते चले जाएंगे। वापस से हम यहाँ पे ज्ञान ओवर करेंगे और इस वाले फंदे को सीधा करके तभी ये फाइन चोटी नज़र आएगी, जहाँ आप हमेशा इसे सीधा करते हुए जाएंगे और इस तरीके से दो फंदों का एक करेंगे। तो हमें फाइव जब होल हो जाएंगे उसके बाद फिर पैटर्न बनाना है। ज्ञान ओवर, इसे हमें पलट के सीधा कर लेना है। दो फंदों को हम एक फंदा करेंगे। अगर यहाँ पे नहीं घटाएंगे तो ये फंदे बढ़ते चले जाएंगे, तो इस वजह से आपको यहाँ पे घटाना पड़ेगा। इसी तरीके से बना लेंगे। सो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने आपको बताया है कि ये फाइव होल हो जाने के बाद फिर इसमें हम पैटर्न बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पे इस तरीके से आप इसे काउंट कर सकती हैं, one two three four and five, five हो गए हैं। यहाँ तक तो आपको बनाना आ गया होगा। अब जो है डिज़ाइन बनाते हैं तो आपको यहाँ स्टार्टिंग में ही यहाँ पे ही बनाना है, बाद में हमें इसे बीनना है। पहले फंदे को हमें यहाँ पे सीधा बीन लेंगे, इस बार हम स्किप नहीं करेंगे, इसको हम सीधा बीन लेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ स्टार्टिंग से ऊपर से ही इसमें हम सिलाई को इन करेंगे और इस तरीके से एक फंदे निकाल लेंगे।
सिंपल से फंदे निकालेंगे, इसे हम ज़्यादा टाइट नहीं करेंगे और ये जो है लेफ़्ट वाले जो सिलाई है उसमें हमें इस तरीके से चढ़ा देना है। उसके बाद उसके जस्ट नीचे वाले होल में हमें इस तरीके से फंदे को निकालना है और इसे भी हमें देखिए इस तरीके से सिंपल ही इस वाले फंदे में चढ़ा देना है इस तरीके से। वापस से हम उसके नीचे वाले होल में जाएंगे और फंदे निकालेंगे और इसे भी हम ऐसे इस तरीके से सीधी सीधी जो है हमें यहाँ पे चढ़ा देना है। सिंपल ही हमें इसके ऊपर से बस सिलाई में चढ़ाते जाना है। और यहाँ पे फाइव होल मैंने बनाए हैं तो यहाँ पे फाइव फंदे जो है एक्स्ट्रा बनेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से फोर हो गए, one two three and four. और एक लास्ट में यहाँ पे भी वापस से हमें फंदे निकालने हैं और ये सिंपल से इसके ऊपर से ला के हमें इसे चढ़ा देना है इस तरीके से। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हो गए फाइव फंदे यहाँ पे एक्स्ट्रा बन गए हैं। तो इसे हमें क्या करना है, दोनों को एक साथ ही घटाना है। तो दोनों को एक साथ घटाने के लिए इस तरीके से लेंगे, सीधा लेंगे, इस तरीके से सीधे लेंगे और सिंपल से यहाँ पे पांचों फंदों को फिर यहाँ पे घटा देंगे। देखिए तो एक फंदा एक्स्ट्रा हो गया, इसे हम यहाँ पे पहले एक इस फंदे को जो है सीधा बीन लेंगे। उसके बाद इसे हम इस सिलाई में चढ़ाएंगे और एक ये फंदे लेंगे और एक यहाँ के एक्स्ट्रा फंदे लेकर के इसको हम दो फंदों का एक फंदा कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो भी हमारे एक्स्ट्रा फंदे थे वो घट गए हैं और ये ब्यूटीफुल से डिजाइन भी बन गए हैं। उसके बाद फिर यहाँ पे सिंपल से जो भी फंदे हैं उसे हमें यहाँ पे बीन लेना है इस तरीके से। और यहाँ पे हमें अब ज्ञान ओवर नहीं करना है, इस डिजाइन को यहीं पे स्टॉप कर देना है, बंद कर देना है। अब नेक्स्ट वाले में फिर हमें इसको इधर जो हमने इधर घटाया है उसे हमें इस साइड लेके आना है। तो फिलहाल के लिए यहाँ पे इसे हमें बंद करना है और एक फंदा बीन लेने के बाद वापस से हमें देखिए यहाँ पे इस वाले फंदे से फंदे निकालने हैं। तो एक फंदे हमें बीन लेना है। उसके बाद सिलाई को हम यहाँ पे दूसरे वाले डिजाइन में लेके जाएंगे इस तरीके से और सिंपल से फंदे निकालेंगे। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से ढीला ही रखना है इस फंदे को। और ये दो फंदे हो गए, थोड़ा सा इसे ढीला की रखेंगे। थ्री फंदे, फिर फोर फंदे, फिर ये फिफ्थ वाले फंदे।
इस तरीके से फिफ्थ फंदे लेंगे और इसको हम इस तरीके से नहीं घटाएंगे, इसे हम इधर से सीधा करके पांचों फंदों को जो एक्स्ट्रा हमने बिना है उसे सिर्फ इस टाइम पे इस तरीके से घटाना है और फिर इसे हमें उतार देना है। देखिए उसके बाद इस वाले फंदे को हम सीधा बीन लेंगे और फिर इसको चढ़ा लेंगे दूसरी सिलाई में और ये और एक एक्स्ट्रा फंदे लेकर के इसे हम यहाँ पे घटा देना है। तो देखिए अब कोई भी फंदे एक्स्ट्रा बने नहीं हैं, बढ़े भी नहीं हैं। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से जो है आपको नेक्स्ट और नेक्स्ट डिज़ाइन बनाते जाना है और पूरी रो जो है आपको स्वेटर, कार्डिगन, मफलर जिसमें भी आप इस डिज़ाइन को अप्लाई कर रही हैं उसे आपको रिपीट करते जाना है। और ये कुछ इस तरीके से ये डिज़ाइन बन जाएगा। देखिए फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से ये डिज़ाइन बनेगा। नेक्स्ट जो है आपको डिज़ाइन जो है ये, ये इधर यह पहले हम इस साइड लेके आए लेफ्ट साइड में, अभी हमें राइट साइड में से ज्ञान ओवर करते हुए फंदे को बढ़ाते हुए राइट साइड में लेके जाएंगे और ये डिज़ाइन वाले को हम राइट साइड में बना लेंगे। तो इसी तरीके से ये बहुत ही खूबसूरत से डिज़ाइन बन करके तैयार हो गए हैं। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को ये डिज़ाइन और ये वीडियो पसंद आए होंगे। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर लीजिए और सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching my video. Thank you.